Hello friends, welcome back to my channel cook with Anjani. Friends, कैसे हो आप सब? I hope आप सब स्वस्थ होंगे। तो आज हम बच्चों के टिफ़िन की एक आसान सी रेसिपी शेयर करेंगे। तो इसे हम बनाएंगे पोहे से। तो यहाँ पे हमने लिया है एक कटोरी पोहा। इसे हम एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। साथ ही साथ हमने लिया है सूजी। तो जितना हमने पोहे का इस्तेमाल किया है उतना ही सूजी लिया है और इन दोनों को हम बिना पानी के पीस लेंगे। तो ये देखिए मैंने पीस लिया है। अब यहाँ पे हमने लिया है एक बाउल और उसमें हम इस पीसे हुए मिश्रण को ट्रांसफ़र कर लेंगे। साथ ही साथ हमने लिया है दही। तो दही आप घर का जमा हुआ भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पैकेट वाला भी, और इन सबको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे अब हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से इसको मिला के इसको हमें रेस्ट के लिए छोड़ना होगा 10 से 15 मिनट के लिए। तो यहाँ पे देख लीजिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे रेस्ट पे छोड़ देंगे। तो चलिए अब इसका हम तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे हम लिए एक बड़े साइज़ का टमाटर जिसको मैंने बारीक चॉप किया है और एक प्याज, कुछ हरी मिर्चें और धनिया पत्ता। आप चाहें तो अपनी मनपसंद की और सब्जियां ऐड कर सकते हैं। तो बैटर को करीब 15 मिनट के बाद हमने चेक किया तो वो अच्छे से फूल चुका था। अब इसमें हम पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके और इसको हम मिलाएंगे। पोहा पीसने की वजह से फूल के गुठली गुठली टाइप का बन गया था, तो उसको हम अच्छे से विस्कर की मदद से मिक्स कर लेंगे। और यहीं पे हमने डाला है नमक और इनो। तो इनो आप कोई सा भी ले सकते हैं, फ्रूट सॉल्ट। तो यहाँ पे हमने पूरे पैकेट का इनो इसमें डाल लिया है। उसी पे डालेंगे हम पानी और इसको जल्दी से मिला लेंगे। तो ये देखिए जैसे ही हमने इनो डाला इसमें काफ़ी बबल्स उठ चुके हैं और ये मिश्रण बहुत अच्छे से तैयार हो गया है उत्पम बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने गरम किया है एक तवा। यहाँ हमने नॉन स्टिक तवा का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो इसे सिंपल तवे पे भी आराम से बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने एक साथ 3 उत्पम डाले हैं और उसके ऊपर हमने ये जो कटी हुई सब्जियाँ थी उसको हम डाल देंगे। इस तरीके से सब्जियों को हम अरेंज कर देंगे। तो सारी सब्जियों को अरेंज करने के बाद हम इसे एक स्पैचुला की मदद से प्रेस कर देंगे ताकि सब्जी ये उत्पम में अच्छे से चिपक जाए। ये देखिए इस तरीके से प्रेस करके इसको हल्का दबाना है और उसके बाद हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे किनारों से। तो करीब 2 मिनट के बाद ये नीचे से सेट हो चुका था। तो अब हम इसे आराम से पलट लेंगे। फ्रेंड्स, ये उत्पम बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप आराम से उनको टिफ़िन में दे सकते हैं। बहुत कम समय में ये तैयार हो जाती है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी लगने वाली है और बच्चे बहुत आराम से इसे खा लेंगे।
तो ये देखिए मैंने इसे पलट लिया है, दोनों साइड से सेक लिया है। तो है ना ये आसान सी रेसिपी। तो बस हो गई तैयार। चलिए अब हम कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। तो इसके लिए मैंने बनाई है कच्चे आम की चटनी, क्योंकि अभी आम खूब आ रहे हैं मार्केट में, तो मैंने इसके लिए आम की चटनी बनाई है, क्योंकि बच्चों को वो चटनी पसंद भी बहुत आती है, तो इसलिए मैंने आम पुदीना की चटनी बना ली है। ये देखिए। तो चलिए कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। तो आप इसे सुबह के नाश्ते में भी ले सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन के लिए ले सकते हैं, या शाम में छोटी मोटी भूख लगे तो ये रेसिपी आराम से बिना कोई झंझट के बना के खा सकते हैं। तो I hope आपको मेरी ये आज की बच्चों के टिफ़िन की आसान सी रेसिपी पसंद आई हो। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching.